Another form of equality is to care about modest clothing and hair covering. अब जब हम डिसेबिलिटीज़ की बात कर रहे थे कुछ देर पहले, अब हम ये बताएंगे कि हमें इक्वालिटी को क्लासरूम के अंदर कैसे मेंटेन करना है रिगार्डिंग their dresses. अब देखिए, हमारे पास हर तरह के, हर कल्चर के, हर इलाके के बच्चे आते हैं, तो किसी को हम मना नहीं कर सकते कि वो अपना रिवायती लिबास या अपना मजहबी लिबास जो है वो ना पहने। देखिए, ये हर किसी के ह्यूमन राइट्स है ना, जैसे हम तमाम मज़ाहिब के मुकम्मल हुकूक हैं और उन मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपनी मर्ज़ी के लिबास पहनने के हक रखते हैं। So there are several faiths and traditions that affect clothing and covering hair. अब देखिए, ख्वाह लड़के हों या लड़कियाँ, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं वो हेड कवर करने पे ख़ास तौर पे तवज्जो देते हैं। So Muslims family like that girls should cover their hair and keep a modest style of dress. तो देखिए, हम सारे मज़ाहिब को यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो उनमें हम ये भी कह रहे हैं कि मुस्लिम्स जो हैं उनके बच्चे बच्चियाँ, जैसे बच्चे नमाज के लिए या छोटे बच्चे अगर वो मुक़द्दस किताब कुरान पाक पढ़ रहे हों तो सर पे टोपी रखते हैं, बच्चियाँ अपने हेड को कवर करती हैं, ख्वाह सारे को ना करें लेकिन सर पे दुपट्टा रख सकती हैं, स्कार्फ रख सकती हैं। तो किसी भी जगह पे ख्वाह वो दुनिया का कोई मुकाम हो, उनके राइट्स को वायोलेट नहीं किया जा सकता। So Islam is not only the faith in which beliefs affect the style of dress, there are other religions also, just like Jewish, Sikhs, etcetera. तो अगर हमें कहा जाए या मुसलमानों को कि भाई आपका अलग से लिबास क्यों है, तो जितने भी मज़ाहिब हैं उनमें अलग लिबास होते हैं। जैसे हम अर्ज़ कर रहे थे कि ज्यूइश और सिख्स जो हैं वो भी अलग अलग लिबास इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा होगा ज्यूइश जो हैं वो छोटी सी एक हाफ टोपी जो है वो सर पे रखते हैं, उनके मजहबी रहनुमा भी। तो बहुत छोटे बच्चे जो अभी स्कूलों में आते हैं उनको भी वो यूज़ करवाते हैं। तो अगर किसी का भी कोई भी मज़हब हो, फिर जैसे क्रिश्चियंस हैं, तो क्रिश्चियंस में भी कुछ लोग मफलर या हेड कवर रखना बच्चे या बच्चियां जो हैं वो पसंद करते हैं बाय फेथ। मतलब वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि जिस जगह वो रहते होंगे उस जगह कल्चर होगा, बाय फेथ वो रखते हैं। Chinese children may wear charms that are associated with good fortune. देखिए, उन्होंने आ, कोई अपने बंद बांधे हुए होते हैं हाथों में या धागे बांधे हुए होते हैं या इस तरह का कुछ भी। कहने का मतलब ये है कि जब आप क्लासरूम के अंदर हों, बच्चे जिस तरह का भी लिबास पहन कर आ रहे होंगे, देखिए कुछ जगहें तो ऐसी है ना जहाँ हम यूनिफॉर्म इंट्रोड्यूस करवा देते हैं, जैसे हमारे गवर्नमेंट स्कूल्स में होता है। लेकिन ये भी आपको पता होगा कि जो हमारे Early Childhood के जो क्लासेस हैं वहाँ पे अभी हमने यूनिफॉर्म इसलिए मुतारिफ़ नहीं करवाया कि भाई हर तबके से बच्चे आ रहे होते हैं, ज़ाहिर है हर मज़हब के भी हैं।
गरीब भी हैं, अमीर भी हैं। तो अभी शायद वो इस तरह से यूनिफॉर्म को बच्चे भी मेंटेन नहीं कर पाते और उनके वालिदैन भी मेंटेन नहीं कर पाते। तो फिर हमारी कोशिश होती है कि जो कुछ वो पहन के आ रहे हैं उनको रिस्पेक्टफुली उसको एक्सेप्ट किया जाए। सबसे बड़ी बात यह है कि क्लासरूम के अंदर जो इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट है वो तब आता है जब कोई किसी का मजाक नहीं उड़ाएगा। कोई भी जो ड्रेस पहन के आया है, दुपट्टा है, स्कार्फ है, टोपी है, मफलर है, या उन्होंने अपनी कोई भी फेथ के मुताबिक कोई और चीज़ पहनी हुई है, तो कोई मजाक नहीं उड़ाएगा, इंक्लूडिंग द एजुकेटर, टीचर्स भी नहीं करेंगे। सो Hindus boys may wear pleated red and gold bracelet, जैसे वो राखी वगैरह पहनते हैं। सिखों का आपको पता है वो सर पे पगड़ी लेते हैं और उन्होंने कोई कड़ा भी पहना हुआ होता है, तो बच्चे पहन के रखेंगे जब बहुत छोटे होंगे। तो अब सूरत हाल ये है कि हमें हर तरह के लिबास की रिस्पेक्ट करनी है, उनको बताना है कि सब अपने अपने मज़ाहब से ताल्लुक़ रखते हैं। अगर हम अपने पाकिस्तान की बात करें तो यहाँ मुख्तलिफ़ सूबों के बच्चे होंगे, उनकी अपनी रवायात होंगी, कुछ हमारी कबायली रवायात हैं। किसी को वायोलेट नहीं करना, किसी को डिसरिस्पेक्टफुली ट्रीट नहीं करना। हाँ, सबकी इज़्ज़त करनी है और सबके साथ एक सा सलूक करना है। सबको इजाज़त देनी है कि वो अखलाक के दायरे में रहते हुए बेहतरीन लिबास पहन सकते हैं, बाय फेथ, बाय कल्चर और बाय टेरिटरी। किसी इलाके का है, किसी मज़हब का है, वो अपना वो लिबास पहन सकते हैं। बल्कि जैसे मैंने अर्ज़ किया, डाइवर्सिटी को अप्रिशिएट किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, ना कि उसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है। तो उन सारे बच्चों को जब हम इकट्ठा बिठा के उनके साथ, बल्कि उनके कल्चर्स पे बात करेंगे कि उनके घर में उनके बड़े क्या पहनते हैं, क्यों पहनते हैं, कैसी चीज़ें उनको पसंद हैं, और सबसे ये पूछा जाएगा तो सबको लगेगा कि हर किसी के इंटरेस्ट, हर किसी की चीज़ें जो हैं वो दूसरों से मुख्तलिफ हैं। तो इसका मतलब है इख्तलाफ एक नॉर्मल चीज़ है, डिफरेंस जो है वो एक नॉर्मल चीज़ है, वो कोई ऐसी चीज़ नहीं जिस पर आप तनकीद करें या उसका बुरा मनाएं।